नमस्कार, मैं कविता उनियाल, आप देख रहे हैं Media Today TV. जिस तरह अजरबैजान के युद्ध में तुर्की के ड्रोन ने आर्मेनिया पर आग बरसाई थी, अब ठीक उसी तरह ईरान के ड्रोन ने रूस की तरफ से यूक्रेन पर कहर बरपाया है। तुर्की के ड्रोन के बाद अब ईरान के ड्रोन दुनिया भर में सुर्खियां बटोर रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में ये हंगामा है कि ईरानी ड्रोन यूक्रेन युद्ध में रूस का एक बेहद खतरनाक हथियार साबित हो रहा है और उसने अचानक इस युद्ध में रूस को बड़ी मजबूती दे दी है। अमेरिका और नाटो देशों में भी ईरान के ड्रोन्स को लेकर खलबली मची हुई है। यूक्रेन को 60 अरब डॉलर के भारी जंगी हथियार देने वाले अमेरिका और यूरोपीय देश अब इस बात को लेकर हंगामा मचा रहे हैं कि ईरान ने रूस को ड्रोन क्यों दिए। क्या है पूरा मामला, मैं आपको विस्तार से बताऊंगी। अगर आपको न्यूज अच्छी लगे तो न्यूज को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। रूस के क्रीमिया ब्रिज पर यूक्रेन की तरफ से हुए हमले के बाद रूस यूक्रेन पर ताबड़तोड़ हमले कर रहा है। पश्चिमी मीडिया के मुताबिक इन हमलों में ईरान के शाहिद 136 ड्रोन विमानों ने बड़ी तबाही मचाई और यूक्रेन को भारी नुकसान पहुंचाया है। ये ड्रोन इतना क्षमतावान है कि ये निर्देश मिलने से पहले टारगेट एरिया के करीब इंतजार करता है। इसके बाद जैसे ही निर्देश मिलते हैं, ये विस्फोटक को पूरी ताकत के साथ टारगेट पर ब्लास्ट करता है। आमतौर पर ड्रोन को कहीं और से कंट्रोल किया जाता है, लेकिन इन ड्रोन के साथ ऐसा नहीं है। ये ड्रोन क्षेत्र में तब तक घूमते हैं जब तक लक्ष्य की पहचान नहीं हो जाती और हमला नहीं हो जाता। यूक्रेन का दावा है कि ईरानी ड्रोन विमानों ने यूक्रेनी सेना को उन क्षेत्रों में आगे बढ़ने से रोक दिया है जिस पर रूस ने कब्जा किया हुआ है। ईरान के इन ड्रोनों की तबाही का मंजर देख यूरोपीय देशों ने इस मसले पर एक बैठक की और ईरान पर प्रतिबंध लगाने पर चर्चा की। वहीं अमेरिका ने सुरक्षा परिषद का दरवाजा खटखटाया और ये बात साबित करने की कोशिश की कि ईरान का रूस को ड्रोन देना सुरक्षा परिषद के प्रस्ताव का उल्लंघन है। ये पहला मौका है जब रूसी सेना ने अपनी जंग में किसी विदेशी हथियार का इस्तेमाल किया है। इससे ये भी पता चलता है कि ईरानी हथियार ने इस जंग में अमेरिका और यूरोप को जोरदार चुनौती दी है। आपको बता दें, शाहिद 136 ड्रोन आकार में बहुत छोटा और कीमत में बेहद सस्ता है। इतना ही नहीं, इन ड्रोन्स को बहुत लंबी दूरी तक भी भेजा जा सकता है। ये ड्रोन बहुत नीचे उड़ता है, जिसकी वजह से रडार की रेंज से बाहर रहता है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि इसमें 40 किलोग्राम विस्फोटक ले जाने की क्षमता है, जो अपने लक्ष्य से टकराकर उसे नष्ट कर देती है। इन ड्रोन विमानों ने नाटो को परेशानी में डाल दिया है और रूस ने बड़ी गंभीर जंग में इनका सहारा लेने का फैसला किया है। ईरानी ड्रोन ने अचानक ही इस युद्ध की दिशा बदलकर रख दी है। ऐसे में ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई का एक बयान वायरल किया जा रहा है। खामनेई ने ईरानी युवाओं से मुलाकात करते हुए कहा है कि जो लोग एक जमाने में ईरानी ड्रोन विमानों की तस्वीरें देखकर उसका मजाक उड़ाते थे कि ये तो फोटोशॉप से तैयार की गई फेक तस्वीरें हैं, वही आज कह रहे हैं कि ईरानी ड्रोन बेहद खतरनाक है। आपकी इस न्यूज पर क्या राय है, मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। अब मैं आपको अगली खबर के साथ मिलूंगी। शुक्रिया।